हेलो एवरीवन, आज हम क्लास सिक्स का Geography में पढ़ेंगे मोशंस ऑफ द अर्थ, यानी जो अर्थ है वो कैसे घूमती है, उसका घूमने का तरीका क्या है। ठीक है, तो आपको ये पता ही है कि जो अर्थ है वो स्पेस में गोल घूमती है और सूरज के इर्द गिर्द घूमती है। अभी इसी के बारे में इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि क्या होता है मोशंस में। ठीक है, तो what will we learn in this lesson, हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, इस लेसन में क्या पढ़ने वाले हैं। मोशंस ऑफ द अर्थ, जो अर्थ है उसका जो घूमना है उसके बारे में पढ़ेंगे। और रेवोल्यूशन एंड रोटेशन, इसमें दो अहम चीज़ें हैं, उसके बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे। Effects of the motion of the earth, जो मोशन है जब अर्थ घूमती है उसकी वजह से क्या असर, असर पड़ता है हमारी ज़मीन पे, हमारी अर्थ पे, ये सब पढ़ेंगे। फिर है summer solstice and winter solstice, तो इसके बारे में पढ़ेंगे, इसको डिटेल में पढ़ेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ आए। शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन क्या कहता है? Everything in the universe is in motion, nothing is stationary. जो कहता है कि जो भी इस दुनिया में है वो मोशन में है, वो मूवमेंट में है। मोशन मतलब कोई चल रहा है, चाहे कोई सर्कल में घूम रहा है, कोई स्ट्रेट में चल रहा है, मतलब ये वो चल रहा है, कुछ भी रुका हुआ नहीं है। Our earth also moves continuously in space and it has two main types of motions. जो हमारी जो अर्थ है ये भी लगातार घूम रही है, ठीक है, ये भी लगा-, लगातार चल रही है। तो इसके जो मेन जो मोशंस हैं वो दो तरह के होते हैं, एक दो तरीके से घूमती है, एक रोटेशन, एक रेवोल्यूशन। रोटेशन और revolution. Rotation is the process of moving और टर्निंग अराउंड ए सेंट्रल पॉइंट। तो रोटेशन का मतलब है कि किसी भी चीज़ को घूमना एक ऐसे पॉइंट पे जो उसका सेंटर हो, सेंटर पॉइंट पे घूमता है। आप देखते हो कि कभी आप, अ, बॉल को उठाते हो, चाहे वो म-, फुटबॉल हो, आप कोशिश करते हो उसको उंगली पे घुमाने की, तो वो जो जहाँ उंगली पे घूमती है वो उसका सेंटर पॉइंट होता है, क्योंकि वो उसी पे ही घूमती रहती है। या आप किसी कॉपी को उठा के, कुछ बच्चे क्या करते हैं, कॉपी को उठा उंगली पे घुमाते हैं, तो वो भी उसका सेंटर पॉइंट होता है। तो अब किसी भी चीज़ का जो एक ही जगह पे घूमती है वो उसको सेंटर पॉइंट होता है। The earth rotates on its axis, जो अर्थ है वो भी एक अपने एक्सिस पे घूमती है, उसका भी एक जगह है जहाँ पे वो घूमती रहती है। आपको मैं आगे डायग्राम में बताऊंगा कि कैसे एक्सिस क्या है और कहाँ पे घूमती है। Revolution is the act of moving around something in the path that is similar to a circle. तो रेवोल्यूशन का मतलब है कि किसी भी चीज़ का किसी के इर्द गिर्द घूमना, किसी भी चीज़ का किसी के इर्द गिर्द घूमना और एक पर्टिकुलर पाथ में, एक कोई पाथ हो, बार बार उसी पाथ में रास्ते पे घूमना। मान लो जैसे हमें पता है अर्थ क्या है, अर्थ सूरज के इर्द गिर्द घूमती है। Earth revolves around the sun on its elliptical orbit. जो सूरज, जो सूरज है उसके इर्द गिर्द घूमती है ज़मीन, ठीक है। तो वो एक इलिप्टिकल यानी थोड़ा ओवल शेप में, थोड़ा एक फिक्स पाथ में घूमती है, वो 24/7 चलती रहती है इसी तरह। Earth axis makes an angle of 23 and half degrees with the circle of illumination. तो अर्थ की जो एक्सिस है वो क्या करती है, वो इस एंगल पे बनी है कि वो 23 और आधा यानी साढ़े तेईस डिग्री पे वो एक सर्कल बनाती है, ठीक है, उससे एंगल बनाती है। The line that separates the earth to create equal parts of day and night. ये एक ऐसी लाइन होती है जो अर्थ को दो हिस्सों में बांटती है, जो बराबर दो हिस्सों में, जिसकी वजह से दिन और रात होता है, ठीक है। It is, it is an imaginary line that passes through the centre of the earth from poles. तो ये क्या है, एक इमेजिनरी लाइन है जो हमें दिखती नहीं, हमारी सोच है, वो एक पोल से दूसरी पोल की तरफ जाती है। Orbital plane is the plane that is parallel to the orbit of the earth. जो ऑर्बिटल प्लेन होता है, जो ऑर्बिटल होता है, ये वो साइड होता है जो अर्थ का जो ऑर्बिट है उसके पैरेलल होता है। ये आगे मैं आपको डायग्राम में बताता हूँ कैसे होता है। Earth takes 24 hours to complete, to complete one rotation, which makes one Earth day. जो अर्थ है वो चौबीस, 24 घंटे लगाती ताकि वो एक रोटेशन करे, एक घुमाओ, घूमे वो। और जैसे हम अगर हम देखा जाए जो बॉल घूमती है, जब हम एक सेंटर पे घुमाते हैं बॉल, वो कितनी तेज़ तेज़ घूमती है। वैसे ही एक अर्थ जब एक चक्कर लगा के आती है, उसका मतलब है वो 24 आवर्स हो गए। It takes 365 days and 6 hours to complete one revolution around the sun on its orbital path. जब एक ज़मीन घूमती है सूरज के इर्द गिर्द तो वो 365 दिन और 6 घंटे लगाती है। मतलब अगर 365 और छः, तीन सौ पैंसठ दिन और 6 घंटे लगाती है। But we ignore the 6 hour for the sake of convenience. In every 4 years, these saved 6 hours are added to make one day in the month of February. तो ये स-, मगर हम क्या, हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम इसको इग्नोर करते हैं। हम बोलते हैं कि हमारे पास थ्री, अगर कोई हमें बोलता है कि साल के कितने दिन होते हैं, हम बोलते हैं 365 डेज। हम वो जो 6 घंटे हैं उसको इग्नोर करते हैं। मगर हम वो छः, 4 साल बाद जब छः छः घंटे इकट्ठे होते हैं वो 24 आवर्स बनाते हैं। तो 24 आवर्स बनाने पे एक दिन बनता है और वो जो दिन है वो जो ऐड हो जाता है वो हम फरवरी में ऐड कर देते हैं। तभी कई बार हम सोचते हैं आज ली, आज 28 की जगह 29 डेज़ का फरवरी है।
ठीक है, तो उस दिन को कहते हैं हम लीप ईयर, उस ईयर को बोलते हैं लीप ईयर। ठीक है, जैसे इस साल भी क्या था, लीप ईयर था। This year with an extra day is known as leap year and has 366 days. इस साल क्या है, 366 डेज है। जैसे अमूमन हम सुनते हैं 365 दिन होते हैं, इस साल 366 दिन है। और हर चार साल बाद ये रिपीट होता है, हर चार साल बाद लीप ईयर आता है और उस साल जिस साल लीप ईयर होता है उस साल तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। फिर है व्हाट इज रोटेशन, पूरी डेफिनेशन आपको। रोटेशन क्या हो गया? A rotation is a circular movement of an object around a center of rotation. जो रोटेशन होता है वो क्या होता है, एक किसी भी चीज़ का एक गो गोल गोल घूमना, एक किसी पोजीशन, एक एक जो कोई पॉइंट होता है वहाँ पे घूमता है। If three dimensional objects like Earth, Moon and other planets always rotate around an imaginary line, it is called a rotation axis. अगर जो थ्री डी इमेजेस, जैसे थ्री डी इमेजेस जिसको हम तीन तरीके से देख सकते हैं, तीन तरफ से देख सकते हैं, जैसे ज़मीन हो गया, चाँद हो गया या बाकी कोई प्लानट हो गया, तो वो अगर एक रोटेशन पे घूमती है उसको बोलते हैं रोटेशन एक्सिस, क्योंकि वो एक ही जगह पे रोटेट होती है। ठीक है, the axis passes through the body centre of mass, the body is said to rotate itself और स्पिन। जो ये जो एक्सिस होता है ये क्या होता है, ये जो किसी भी चीज़ के सेंटर के जो बॉडी उसका जो होता है, जैसे उस, उसके सेंटर में से निकलती है, और ये जो इस चीज़ पे कहा जाता है, ये जो एक्सिस है इस पे खुद ही घूमती है। What is revolution? Revolution is referred to as an orbital revolution. तो ये क्या है, ऑर्बिट, एक किसी ऑर्बिट में घूमती रहती है, जैसे ऐसे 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 किसी ऑर्बिट में घूमती है। मान लो ये अर्थ है, ये इस डायरेक्शन में घूमती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है, ये इसका, ये यहाँ पे अर्थ होगी, ठीक है, तो ये इसका जो डायरेक्शन रहेगा ये इसी डायरेक्शन में रहती है, तो ये ऑर्बिट है इसका, ये इसी के इसी सर्कल में घूमती रहेगी, इसके अलावा ये कहीं नहीं जाएगी। तो ये अर्थ का एक ऑर्बिटल पोजीशन है। तो it is used when one body moves around another, while rotation is used to mean the, mean the movement around the axis. अब क्या होता है कि जो मान लो ये सूरज है, तो इसके इर्द गिर्द क्या, यहाँ पे मैं अर्थ बना लेता हूँ, एक मिनट, ये सर्कल हो गया, तो ये ऐसे घूमती है, इस डायरेक्शन में घूमेगी, इस डायरेक्शन में। तो ये इसके सन के जो है, सन के इर्द गिर्द घूमेगी। तो इसका काम क्या है अर्थ का? इसके अराउंड घूमती है। ऐसे ही जो अर्थ है, इसके इसके जो अराउंड है मून घूमता है। जैसे मान लो ये अब जैसे ये सन के फिर जो मून है वो इसके अराउंड घूमता रहता है इसके एक्सिस में। तो ये रेवोल्यूशन कहा जाता है जब कोई किसी ऑब्जेक्ट के इर्द गिर्द घूमता है, जैसे ये अर्थ घूमती है। For example moon revolves around the earth and the earth revolves around the sun. जैसे कि जो सूरज है वो चाँद के इर्द गिर्द घूमता है, ओ सॉरी, जो सूरज है और जो अर्थ है वो सूरज के इर्द गिर्द घूमती है और जो चाँद है वो अर्थ के इर्द गिर्द घूमता है। तो ऐसे ही होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। आगे हम पढ़ेंगे इसका चैप्टर, इस चैप्टर को आगे कंप्लीट करेंगे हम पार्ट टू में। अगर भी कोई कुछ, अगर कोई प्रॉब्लम आती हो प्लीज़ मुझे मैसेज करिए, मैसेज करिए मेरे इस पे यूट्यूब पे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको रिप्लाई करूँगा। Thank you.